Welcome to INEXT exam. आज है 9 अक्टूबर 2022 और 9 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये विश्व प्रवासी पक्षी दिवस सुन के कुछ याद आया? अभी 14 मई को भी मैंने आपको बताया था कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया, तो 14 मई को भी विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया था और अब 8 अक्टूबर को भी विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया है। तो ये साल में दो बार मनाया जाता है, मई के सेकंड सैटरडे को और अक्टूबर के सेकंड सैटरडे को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। अच्छा, मनाया क्यों जाता है? तो प्रवासी पक्षी हमारे और हमारे पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर साल मई और अक्टूबर के सेकंड सैटरडे को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। स्वच्छ भारत दिवस पर मैंने आपको बताया था कि इस बार फिर से भारत का सबसे स्वच्छ शहर बना है इंदौर, और भारत का सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा बना है? मध्य प्रदेश। अच्छा, अभी 8 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस और विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। तो अब तक अक्टूबर में इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। अच्छा, 8 अक्टूबर को एक और मोस्ट इंपोर्टेंट डे मनाया जाता है, वो कौन सा है? इंडियन एयरफोर्स डे, ये 8 अक्टूबर को मनाया जाता है, ये याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है। इंडियन एयरफोर्स डे ये 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 8 अक्टूबर 1932 को इंडियन एयरफोर्स की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज समझौता हुआ है? तो अभी अपने देश भारत और न्यूजीलैंड के बीच व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज समझौता हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। भारतीय नौसेना ने समुद्री क्षेत्र में पारदर्शिता को बढ़ावा देने के लिए न्यूजीलैंड की रॉयल नेवी के साथ ये व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज समझौता किया। अब न्यूजीलैंड, तो ये है मैप में न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की करेंसी क्या है? New Zealand dollar. और न्यूजीलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Jacinda Ardern. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन ए एम एफ आई के पुनः अध्यक्ष चुने गए? तो ए एम एफ आई, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Association of mutual funds in India. इसके नए अध्यक्ष चुने गए हैं ए बाला सुब्रमण्यम। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं ए बाला सुब्रमण्यम और यही ए एम एफ आई के नए अध्यक्ष चुने गए। अच्छा, अभी U A P A tribunal के पीठासीन अधिकारी बने हैं Dinesh Kumar. Bank of India mutual fund के सीईओ बने हैं मोहित भाटिया। संजीव किशोर ने महानिदेशक आयुध के रूप में पदभार ग्रहण किया है। और भारत निर्वाचन आयोग ने पंकज त्रिपाठी को अपना नेशनल आइकन घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए किस राज्य ने एंटी डस्ट अभियान शुरू किया? तो अभी दिल्ली ने सर्दी का सीजन शुरू होने से पहले वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए एंटी डस्ट अभियान शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री हैं गोपाल राय। इन्होंने क्या किया है? 14 सूत्री एंटी डस्ट कार्यक्रम बनाया है, जिसमें जो निर्माण स्थल हैं उनके लिए 14 रूल्स बनाए गए हैं और जो निर्माण स्थल हैं वहां पे इन 14 रूल्स को फॉलो करना है। जो भी फॉलो नहीं करेगा उस पर कठोर कार्रवाई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके नाम पर देश का पहला बहुकला सांस्कृतिक केंद्र खोलने की घोषणा की गई? तो अभी नीता अंबानी के नाम पर मुंबई के बांद्रा कुर्ला इलाके में ये बहुकला सांस्कृतिक केंद्र खोलने की घोषणा की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नीता अंबानी की बेटी है ईशा अंबानी। ईशा अंबानी ने मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में नीता मुकेश अंबानी सांस्कृतिक केंद्र खोलने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति किस राज्य की है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति है झारखंड की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, यानी कि सबसे ज्यादा बाल विवाह झारखंड में होते हैं और दूसरे नंबर पे पश्चिम बंगाल है। अब झारखंड, तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? रमेश बैस। अच्छा, अभी खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य झारखंड बना। पहला बिहार है, दूसरा उड़ीसा है और अब तीसरा झारखंड बन गया है। झारखंड सरकार ने ब्रिटिश उच्चायोग के साथ छात्रवृत्ति समझौता किया है। जून माह की अर्बन मिशन डेल्टा रैंकिंग में झारखंड टॉप पर रहा और तंबाकू नियंत्रण के लिए झारखंड को डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने स्मार्ट वायर सुविधा शुरू की है? तो अभी आईसीआईसीआई बैंक ने स्मार्ट वायर सुविधा शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। स्मार्ट वायर नाम की ऑनलाइन समाधान सुविधा शुरू की है आईसीआईसीआई बैंक ने। अब आईसीआईसीआई बैंक, तो आईसीआईसीआई बैंक की स्थापना कब हुई? 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? वडोदरा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? संदीप बख्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दुबई के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी हरियाणा सरकार ने विभिन्न आर्थिक गतिविधियों में सहयोग के लिए दुबई के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अच्छा, अभी दुनिया का सबसे बड़ा सफारी पार्क हरियाणा विकसित करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने फरीदाबाद में अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया। हरियाणा ने chief minister equal education relief assistance and grant यानी कि चिराग योजना शुरू की। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने पुलिस के लिए स्मार्ट ए बीट प्रणाली शुरू की है। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने सोनू फोगाट की पुस्तक अष्टांग योग का विमोचन किया। और हरियाणा सरकार ने इजराइल के साथ जल सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गल्फ ऑयल ने कैसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो गल्फ ऑयल ये एक लुब्रिकेंट की कंपनी है, इसने स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है।
आपको पता है गल्फ ऑयल के पहले से ब्रांड एम्बेसडर हैं महेंद्र सिंह धोनी और हार्दिक पंड्या। अब गल्फ ऑयल ने स्मृति मंधाना को भी अपना ब्रांड एम्बेसडर डिक्लेयर किया है। अच्छा, अभी फायर बोल्ट ने कियारा आडवाणी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया। हीरो मोटोकॉर्प का नया ब्रांड एम्बेसडर राम चरण को घोषित किया गया है। यूएई की प्रमुख स्वास्थ्य सेवा कंपनी बुर्जील होल्डिंग्स ने शाहरुख खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। और नॉइज ने अपनी नई स्मार्ट वॉच के लिए वाणी कपूर को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैसे दिल्ली सरकार से गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो अभी दिल्ली सरकार के गृह सचिव के रूप में अश्विनी कुमार को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं उन्नीस सौ बानवे बैच के आईएएस अधिकारी अश्विनी कुमार और इनको अभी दिल्ली सरकार के गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने न्यू एनर्जी टास्क फोर्स की घोषणा की? तो अभी अपने देश भारत और अमेरिका ने न्यू एनर्जी टास्क फोर्स की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अमेरिका, तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? Joe Biden. अमेरिका में एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया। अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। भारत, इजराइल, यूएई और यूएस ने एक नया आई टू you to समूह बनाया है और अमेरिका में निर्मित सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर ने जापान के फुगाकू को पीछे छोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की दिखौ नदी में मछली की एक नई प्रजाति खोजी गई? तो दिखौ नदी ये नागालैंड में है और यहीं पे मछली की एक नई प्रजाति खोजी गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, दिखौ नदी में मछली की एक नई प्रजाति खोजी गई, इस नई प्रजाति का नाम पैंथिया डिक्वेसिन्स रखा गया है। क्या? पैंथिया डिक्वेसिन्स। तो इस नाम को भी आप याद रखिए। अब नागालैंड, तो ये है मैप में नागालैंड। नागालैंड की कैपिटल क्या है? कोहिमा। नागालैंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? नेफ्यू रियो। और नागालैंड के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय खेल 2022 में पूजा पटेल ने योगासन में कौन सा पदक जीता है? ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। पूजा पटेल, इन्होंने योगासन में गोल्ड मेडल जीता है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और ये योगासन में पहला गोल्ड मेडल किसी के द्वारा जीता गया है, तो इनका नाम आप याद रखिए, पूजा पटेल। ये गुजरात की हैं और इन्होंने अभी गुजरात में ही छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में योगासन में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार कैसे दिया गया? तो इस बार का नोबेल शांति पुरस्कार एक व्यक्ति और दो संस्थाओं को दिया गया।
इसमें से व्यक्ति हैं एलेस बियालियात्स्की। ये कहाँ के हैं? ये बेलारूस के एक मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं। और दो संस्था हैं, एक संस्था रूस की है मेमोरियल और दूसरी संस्था यूक्रेन की है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज। तो इन तीनों को नोबेल शांति पुरस्कार 2022 दिया गया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है, उपयुक्त सभी। आप इमेज में देखिए, ये हैं एलिस बियालियात्स्की और ये दो संस्था हैं मेमोरियल और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, जिसमें से मेमोरियल रूस की है और सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज ये यूक्रेन की है। अच्छा, इस तरह की इमेज आपने हर बार जब भी नोबेल प्राइज डिक्लेयर होते हैं हर बार देखी होगी। जैसे ये एलिस की इमेज है, इनकी एक्चुअल इमेज भी तो दिखाई जा सकती है, लेकिन जब जब नोबेल पुरस्कार की घोषणा होती है इसी तरह का इलस्ट्रेशन या फिर इसे आप पोर्ट्रेट भी कह सकते हो, इसी तरह का पोर्ट्रेट बनाया जाता है। और जितने भी नोबेल प्राइज मिलते हैं, चाहे वो फिजिक्स का मिले, केमिस्ट्री का मिले, साहित्य का मिले या फिर शांति का मिले, इसी तरह के पोर्ट्रेट बनाए जाते हैं। कभी आपने सोचा एक्चुअल इमेज क्यों नहीं दिखाई जाती, पोर्ट्रेट क्यों बनाए जाते हैं? इसके पीछे एक रीजन है। आपको पता है जब भी किसी को नोबेल प्राइज मिलता है तो पहले उसे नहीं बताया जाता, सीधी घोषणा होती है। जो टीम है, जो इसके पीछे जो संस्था है, वो सीधा घोषणा करती है। अब घोषणा करती है तो सपोज किसी वैज्ञानिक को ये नोबेल प्राइज मिलना है, मान लो फिजिक्स का नोबेल किसी एक पर्टिकुलर वैज्ञानिक को मिलना है। अब कई बार क्या होता है, जो वैज्ञानिक होते हैं वो बैकग्राउंड में काम करते हैं, किसी यूनिवर्सिटी में होंगे, किसी रिसर्च सेंटर में होंगे, वो अपना चुपचाप बैकग्राउंड में काम करते रहते हैं। तो बहुत बार ऐसा होता है कि गूगल पर उनकी इमेज भी नहीं होती, और इमेज अगर कई बार होती भी है तो बहुत बेकार क्वालिटी की होती है। तो इसका एक सॉल्यूशन निकाला गया, इस तरह के इलस्ट्रेशन बनाए गए, इस तरह के पोर्ट्रेट बनाए गए। अब इस तरह के पोर्ट्रेट बनाए जाते हैं और यही पोर्ट्रेट जब भी नोबेल प्राइज की घोषणा होती है यही पोर्ट्रेट दिखाए जाते हैं। अच्छा, एक और क्वेश्चन माइंड में आना चाहिए, ये पोर्ट्रेट बनाता कौन है? तो एक डिजाइनर हैं निकलास एल्महेड, ये इस पोर्ट्रेट को बनाते हैं। जितने भी नोबेल प्राइज डिक्लेयर किए जाते हैं इस तरह के पोर्ट्रेट ब्लैक और गोल्डन कलर से बनाए जाते हैं। ब्लैक कलर का यूज और गोल्डन कलर का यूज होता है और इसी तरह के पोर्ट्रेट बनाए जाते हैं। तो ये पोर्ट्रेट कौन बनाता है? निकलास एल्महेड। क्या नाम है इनका? निकलास एल्महेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आरएसएस का एक संगठन है सेवा भारती, इसने समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार से रतन टाटा जी को सम्मानित किया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े चीनी उत्पादक के रूप में कौन सा देश उभरा है? तो अभी अपना देश भारत दुनिया के सबसे बड़े चीनी उत्पादक के रूप में उभरा, यानी कि इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट्स का आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार कैसे दिया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.